Hello guys, welcome to Erudition Plus. तो आज का टॉपिक है कि इतना शॉर्ट टाइम में organic chemistry हम लोग करें कैसे। तो बेसिकली देखो, organic chemistry chemistry का सबसे टफ पार्ट है इन ऑर्डर ऑफ कंसेप्ट्स। अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर हैं तो आप एमसीक्यूज जल्दी जल्दी बना पाओगे organic chemistry के। बट वहीं अगर कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है तो एक क्वेश्चन के बदले दूसरा दे दिया जाए तो आपसे नहीं बनेगा वो क्वेश्चन। तो अब बेसिकली देखो, दो तरीके हैं आपके पास organic chemistry पढ़ने के, आज मैं वही डिस्कस करूंगा। तो पहली बात, अगर जिसको तरीका पता है या फिर उन्हें लगता है कॉन्फिडेंट है तो वो पहली वीडियो स्किप कर सकते हैं, और जिन्हें लगता है कि मेरी वीडियो यूज़फुल होने वाली है तो वो कंटिन्यू करें। तो पहला तरीका है कि आप अपने स्टडी मैट से पढ़ो। अब बहुत लोगों के पास स्टडी मैट होगा, ये मैं श्योर बोल रहा हूँ, और अगर नहीं है तो किसी बुक से पढ़ सकते हो। ये पहला तरीका है जो लेंदी तरीका है, जिसे आप कंसेप्ट बनाते जाओगे बनाते जाओगे, और अभी टाइम है नहीं शायद उतना। मैं लास्ट के चालीस दिन के ऊपर बता रहा हूँ कि आप क्या कर सकते हो organic chemistry में। तो दूसरा तरीका बचा स्मॉल तरीका, या फिर हम उसको शॉर्टकट भी बोल सकते हैं। तो अब उस शॉर्टकट को लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑब्वियस ही बात है ना, शॉर्टकट है तो फिर आपको शॉर्टकट के लिए कुछ तिगड़म लगानी पड़ेगी। तो अब क्या ट्रिक्स लगाएं वही हम लोग देखेंगे। तो चलिए अब हम लोग ट्रिक्स लगाते हैं। ट्रिक्स में सबसे पहले हम लोग करते हैं काम एक। ट्रिक्स के लिए बहुत इजी तरीका है। देखो, सबसे अगर आपके पास नोट्स है तो आप आधा रास्ता तो आ ही चुके हो, कोई बात नहीं। अगर नोट्स नहीं है तो कोई बड़ा फैक्टर नहीं है आपके लिए। आपके पास अगर नोट्स नहीं है तो आप M T G publication, Arihant publication, Dinesh publication, बहुत सारे पब्लिकेशंस के बुक्स आते हैं, उसमें कंसाइज में थ्योरी जो दिया गया है ना उसको फॉलो करो, तो उस नोट्स को आप जल्दी पढ़ पाओगे, जल्दी पढ़ोगे। देखो एक जैसे होता है ना, एक बार में पढ़ लिया, और उस समय उससे पहले आप एनसीईआरटी को एक बार ऑर्गेनिक के लिए रीड कर लो, रीड कर लिया, दो काम हो गया आपका। रीड करते समय आपको क्या करना है, ऑर्गेनिक में उधर जितने नेम रिएक्शंस दिए हैं ना उसको लाइन वाइज आपको उतारना है। जैसे आप रीड किया फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन आया, उसको लिख दिया एफसीआर को, ठीक है। अब आपका है कोल्बेज इलेक्ट्रोलाइसिस, वो आ गया कोल्बेज वाला, तो आप उसको लिख लिए। ऐसे करके आपका सीक्वेंस बनते जाएगा। बन गया सीक्वेंस। एनसीईआरटी एक बार रीडिंग बोला हूँ, लर्न करने नहीं बोला हूँ, रीड बोला हूँ, रीड हो गया। फिर आप जाओ मैट में, मैट में जाने के बाद, मैट नहीं सॉरी मैट नहीं, इधर आपको जाना है, ये तो शॉर्ट तरीका है ना, तो मैट क्यों बेमतलब में लेंदी लेंगे आप। आप जाओ सीधा यहाँ से अपना एनसीईआरटी फिंगर टिप्स हो गया, एम फॉर एम्स पब्लिकेशन के भी बुक्स आ रहे हैं, आप उनको भी देख सकते हो। कोई में भी शॉर्ट तरीके में चैप्टर को समझाया गया एनसीईआरटी के एक्सट्रैक्ट से, उसको दो बार या एक बार रीड कर लो, वो हो गया। अब उसके बाद आप क्वेश्चंस पे कूदो। पहले जेई एडवांस का सीक्वेंस, तो नंबर वन मैंने क्या बोल रहा हूँ, जेई एडवांस, फिर क्या बोला जेई मेन, ये हो गया दो।
फिर उसके बाद आप क्या होगे, एनसीईआरटी फिंगर टिप्स बनाओगे, फिंगर टिप्स के क्वेश्चन बन गए, या फिर आपका केमिस्ट्री फोर्टी डेज वो है अरिहंत पब्लिकेशन के, आप उसको भी ट्राई कर सकते हो, या दिनेश, बहुत सारे पब्लिकेशन उसको ट्राई कर सकते हो, उसके एमसीक्यू बनाओ। उसके बाद अब आप जाओ NEET या प्रीवियस ईयर थर्टी ईयर्स के जो एमसीक्यू उसको बनाओ, उससे इवेल्युएशन करो कि आप कितना कर पा रहे हो ऑर्गेनिक में, तभी तो आपको पता चल जाएगा कि आपको ये एफिशिएंट तरीका समझ आया है नहीं आया है। आप रीड करके आप एक चैप्टर करके देखो, अगर बेनिफिट हुआ तो आके वीडियो जरूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर बेनिफिट हुआ तो, मैं इसीलिए बोल रहा हूँ बेनिफिट होगा, श्योर होगा, क्योंकि ये श्योर शॉर्ट तरीका मैंने अपनाया था and I scored 140 plus in chemistry NEET 2017। तो आप भी एक बार ट्राई करके देख लो। देखो लास्ट टाइम में आपके पास कोई होप बची नहीं है, सब organic chemistry inorganic chemistry के पीछे भाग रहे हैं, तो ये ऑर्गेनिक। और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, मैं आपको एम एस चौहान के पीछे का दो chart है, मैं वो chart आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप उस chart को रट लेना, जिसको बोलते हैं रट लेना, उसमें सारे कन्वर्जन दिया है, आप कन्वर्जन को याद कर लो। उसके बाद चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you.